आज हमारे दिन का आगास होता है लाल और पीले फुलों वली रजाईयों के साथ ये और ये रिमाइंडर है आप सब के लिए कि अपनी अपनी रजाईयां साम बलो सर्दियां मोक गियाने और अगर आप देसी फैमिली से बिलोंग करते हैं और आपके पास ये लाल पुलों वाली रजाई नहीं है ना तो भाई आप देसी फैमिली से नहीं बिलोंग करते हैं इसके बाद हमने मार्किट जाना था कुछ समान लेने के लिए बट आपको तो हमने लेकर ही नहीं जाना गगा, फबीहा, आज़ वापिस, आज़ ज़ब को नहीं लेंके जाना, चलो आप ममा के बास रुखो, ठीक है, अच्छा अच्छा हम भी नी जा रहे, चलो हम भी नी जा रहे, ठीक है किसी तरह हम फ़बीखा को मना के निकल गए और बाहर निकले तो पैसा ही पैसा था हमारे घर के बाहर वैसे हम बच्छमन में कितने पागल होते हैं असली पैसे देके नकली पैसे खरीदते है मार्केट से हमने बहुत सारे मालटे कशरीद लिए औरेंग जूस बहुत पेनिफिशल होता है किड्नी स्टोन्स के लिए और यह मेला खुद का किया हुआ एक्सपेरिमेंट है अपने भाई पे किड्नी स्टोन्स था और मैंने एक्सपेरिमेंट किया उसके उपर एक्षिली जो भी सिट्रस फूड होते हैं ना जैसे लेमन हो गय स्टोन के साथ रियाक्ट करके स्टोन को रिमॉफ कर देता है सो यू है तो यू है तो यू उस इसके और भी बहुत सारे बेनिफिट्स होते हैं इसमें आपको वाइटमिन सी मिलता है एंड यह हमारा फ्रेश औरेंज का निकालावा जूस है और इसके अंदर हमने काला नमक अब और पाने डाल के अपना और इन जूस तियार कर लिया है अब हम सबसे पहले अपनी वाइटमिन सी की डोस दे रहे हैं हम से जबनागा, जनरो बटेकर? आझ किएा दो इक लहा दो, और हम लगा उरो आपकोगे, बसे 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 मैं? बस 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 में फबीहा को जूस कुछ जादा ही पसंद आ गया था और ये जूस पार्टी करने के बाद हमने सोचा के क्यों ना कुछ बना लिया जाए पहले हम इसको बना लेते हैं उसके बाद हम इसको नाम दे लेंगे सही है यह मैंने इसके अंदर शूगर एड़ कर दी है और ब्राउन शूगर भी एड़ कर दी है यह एक्चली मैं कैंडी बिस्किट की फोटो को भी बनाने जा रही हूं यह हम लोग ने बटर एड़ किया बटर आप बजारे भी एड़ कर सकते हैं बट हमने घर का बनावा मक्षान ए इसके अदर हमने एक अदद अंडा एड़ कर देना है और इसको बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर देना है इतना मिक्स करना है कि इसका कलर चेंज हो जाए इस मिक्सचर का यह रहा जी इस तरहां की आपकी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए वैसे सिखा कौन रहा है जिसकी खुद भी पता नहीं सही बनी थी के नहीं बनी ठीक हो भाई मारो मुझे मारो लें जी इसके बाद मैंने इसमें डाल दिया है तकरीबन डेट कप मैदा इसके इलावा इसमें जाएगा तकरीबन आदा टी स्पून बेकिंग सोडा ठीक है और इसको हम लोगों ने बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर देना है कि यह यक जान हो जाए यह रहा जी हमारा मिक्स्चिर बिल्कुल तयार है अब हम लोगों ने इसमें डाल देने हैं चॉकलेट चिप्स जब मैंने अपनी इस सोगात को बना के सब के आगे पेश किया तो सबने बहुत पसंद तो किया और एप्रिशेट भी किया बट उसके साथ साथ मुझे यह ओर्डर भी आ गए कि अब चार दिन कुछ मीठा नहीं बनना चाहिए हमारे घर में इतना मीठा एंड आप लोग भी मीठा आवोइट किया करें मेरी तरह पागल नहीं हो जाया करें और हम लोग ने इसके बाद अपना थोड़ा थोड़ा सा मिक्स्चर लेके एर फ्रायर में सेट कर देना है ताके यह बेक हो जाए एंड यहां पर अगेन मैंने कल वाली मिस्टेक की कि मैंने नीचे ओइल ग्रीज नहीं किया बट आज मुझे इतना मसला नहीं हुआ खैर हो गई आगे से लाजमे करो गई यह जी हमारे बिस्किट्स रेडि टू गो हैं अब हम लोगों ने स्टार्ट कर गई इसके बाद इसको छोड़ी नहीं देना इसको बार बार खोलके देखते भी रहना कि अंदर कुछ भो भी राय के नहीं हो तो राय है ना यह रहा जी यह बना था यह सोगात त्यार हुई थी और इसका टेस्ट बिल्कुल केंडी बिस्किट जैसा था अगर आप ट्राय करेंगे तो मुझे लाजमें बताएगा के कैसा था और उसके बाद हमने बालो कुरियों की चीज़ बंडी की ली और दिन का इhtताम हुआ हमारी चाय के साथ ये ये तो लाजमी चीज़ होती है ना और रमजान में आफटर इफ़तारी ये मस्ट होती है मेरा पूरा दिन जो होता है वो खाने पीने के इड़ गीड़ी घूमता है और थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग दा वीडियो फिर मिलेंगे एक और वीडियो के साथ बाबाई अलाफिस जा रहे हो तो सब्सक्राइब किसने करना था सब्सक्राइब करके जाओ